हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-10 के बारे में बात करेंगे। एज वी नो, कुछ दिन बाद आपका Exam होने वाला है और Exam से पहले देखते हैं कि कौन-कौन से लेसन इंपॉर्टेंट है, किस-किस टॉपिक पे हमें विशेष फोकस करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले अगर आपकी बुक के बारे में बात करें तो MA History MHI-010, जिसके अंदर में हम पढ़ते हैं भारत में नगरीकरण के बारे में, अर्बनाइजेशन इन इंडिया। देखो, भारत के अंदर में नगरों का विस्तार किस प्रकार से हुआ, विकास किस प्रकार से हुआ, विकास और विस्तार की प्रक्रिया किस प्रकार की थी, इसके बारे में इस बुक के अंदर में आप स्टडी करते हो। इस बुक के अंदर में टोटल एट ब्लॉक हैं। हर ब्लॉक के अंदर में चार से पांच लेसन है। टोटल आपको फोर्टी लेसन इस बुक के अंदर में कवर करने होते हैं। स्टार्ट करते हैं अपने पहले ब्लॉक से और देखते हैं कि कौन-कौन से लेसन इंपॉर्टेंट है और किस लेसन के अंदर में कौन सा टॉपिक बनकर आता है। इस वीडियो का बेनिफिट क्या होगा आपके लिए, अगर आप इस वीडियो को देखकर जाते हो तो ये रहेगा कि एक बार में आप इजीली टॉपिक को फाइंड आउट कर सकते हो, उसको स्टडी कर सकते हो और लिमिटेड टॉपिक के साथ में जा सकते हो। फोर्टी लेसन है, फोर्टी लेसन में अगर एक एक टॉपिक भी पढ़ रहे हो तो चालीस टॉपिक पढ़ना और तीन दिन बाद Exam देना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। आज छब्बीस दिसंबर ऑलरेडी हो चुका है, अट्ठाईस दिसंबर को आपका Exam होने वाला है, दो दिन ही बाकी है, तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। तो कुछ टॉपिक दस बारह टॉपिक के साथ में चलते हैं और दस बारह टॉपिक को पढ़कर जा रहे हो तो तीन चार टॉपिक तो आराम से आ जाएंगे और आराम से करके नंबर आ सकते हैं, पास हो सकते हो। स्टार्ट करते हैं ब्लॉक फर्स्ट से। ब्लॉक फर्स्ट में हमें पढ़ना है नगरीय इतिहास एक परिचय के बारे में। ब्लॉक फर्स्ट के अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे तो चार लेसन है टोटल, ठीक है, जिसमें अगर पहला लेसन जो आपका आता है नगरीकरण क्या है, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बनकर आता है कई बार Exam में, ठीक है। पहला लेसन इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर पढ़ के जाना, जिसमें बात किया जाता है नगरीकरण है क्या, नगर होते क्या है भैया, नगर बनते कैसे हैं। जैसे मैं दिल्ली में रहता हूँ, दिल्ली बुराड़ी में रहता हूँ, तो जिस जगह रहता हूँ आज से पंद्रह सोलह साल पहले जब हम यहाँ पे आए थे तो यहाँ पे कुछ नहीं था, आसपास में बिल्कुल खेत था, खेती होती थी। पर धीरे धीरे इतना ज़्यादा विकास हो चुका है कि अगर मैं घर से अपने बाहर निकलकर मेन रोड पे जाना चाहता हूँ तो भी आधा से एक घंटा लग जाता है, ठीक है। टाइम ज़्यादा लगता है, रश ज़्यादा होता है, क्राउड ज़्यादा है, ट्रैफिक ज़्यादा है, ठीक है। तो किस तरीके से इसका विस्तार हुआ, किस तरह से इसका विकास हुआ, इसके बारे में यहाँ पे पढ़ना है। मैं बुराड़ी के बारे में नहीं बताना आपको, एक नगर किस तरह से बनता है, नगर का कॉन्सेप्ट होता क्या है, इसके बारे में बताना है। नगरों का केंद्र किस तरह से बनता है, जैसे दिल्ली के अंदर में कन्नाट प्लेस हो गया, करोल बाग हो गया, ये केंद्र के तौर पे है ना, तो केंद्र किस तरह से बनता है, केंद्र का क्या इंपॉर्टेंस होता है, वो आपको यहाँ पे बताना होगा, ठीक है। सेकंड लेसन कुछ खास नहीं है, यहाँ पे आपको प्राचीन नगरों के अध्ययन संबंधित विभिन्न विचारधाराओं को पढ़ना है, जिसके अंदर मैं पढ़ूंगा कि जो आरंभिक ऐतिहासिक नगर थे हड़प्पा कालीन के, इस ये भी कई बार क्वेश्चन बनकर आता है कि हड़प्पा कालीन के जो नगर थे ना, हड़प्पा जो सभ्यता आपको पढ़ते हो तो हड़प्पा के नगर किस प्रकार के थे, दुर्ग और निचला शहर किस प्रकार का था, सामाजिक विभेद किस प्रकार से होता था, निर्वाह लोग किस तरह से करते थे, हड़प्पा के नगरों का विस्तार किस प्रकार से हुआ, तो ये वाला लेसन भी इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको भी आपको पढ़कर चलना है। लेसन नंबर थर्ड, यहाँ पे आपको जो मध्यकालीन नगर थे उससे रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है कि मध्यकालीन नगर क्या थे, बट Exam में काफी समय से देखा नहीं गया इसके क्वेश्चन, इसको अवॉइड कर सकते हो।
और लेसन नंबर फोर जहां पे आपको एक टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन कई बार मिल जाता है, आधुनिक नगरों के अध्ययन संबंधित विभिन्न दृष्टिकोण, ये आपके चैप्टर का नाम हुआ। और इस चैप्टर में जो क्वेश्चन बनकर आता है लेफ्रेव की स्थान की अवधारणा का आता है। लेफ्रेव एक इतिहासकार थे जिन्होंने स्थान जो प्लेस होता है ना उसकी कॉन्सेप्ट दिया था कि प्लेस कहते किसे हैं और नगर के लिए प्लेस का इंपॉर्टेंस क्या है, उसको लेकर उन्होंने एक आइडियोलॉजी रखी थी, उसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के लिए दस नंबर का, ठीक है। तो उसको ये कर सकते हो, शॉर्ट नोट के अंदर में आ जाता है, ठीक है। तो इस पूरे ब्लॉक के अंदर में दो चैप्टर आपके इंपॉर्टेंट है। चैप्टर नंबर फर्स्ट जहां पे नगरीकरण क्या है, यही क्वेश्चन रहता है, और चैप्टर नंबर सेकंड जहां पे हड़प्पा से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं और अलग अलग क्रम में पूछे जाते हैं कि हड़प्पा का मध्य जो हड़प्पाकालीन नगर थे किस प्रकार का था, उसका विस्तार किस प्रकार से हुआ, सामाजिक विभेद किस प्रकार का था, लोग जीवन निर्वाह किस प्रकार से करते थे। तो अलग अलग दायरे में क्वेश्चन को आपको स्टडी करके चलना है, ठीक है। तो ये यहाँ पे इस ब्लॉक के अंदर में आता है। चलते हैं अगले ब्लॉक की ओर। ब्लॉक नंबर सेकंड जहां पे हम बात करते हैं उपमहाद्वीप के सर्वाधिक प्राचीन नगर। अब जब हम बात करते हैं भारतीय उपमहाद्वीप के बारे में तो उसके सबसे प्राचीन नगर कौन कौन से थे, इसमें यहाँ पे आपको पांच चैप्टर से लेकर नौ चैप्टर तक कवर करना है। फिफ्थ टू नाइन चैप्टर इसके अंदर में आ जाते हैं। यहाँ पर अगर मैं देखूं आपको मतलब बताऊं तो चैप्टर नंबर जो फाइव है प्रारंभिक नगरवाद का परिचय, यहाँ पे ये वाला चैप्टर इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर में क्वेश्चन बनकर आता है नगर, नगरवाद और नगरीकरण क्या है, ठीक है। इसको विस्तार में समझाइए, इसकी विश्लेषणा कीजिए, विवेचना कीजिए, ऐसा करके क्वेश्चन बनकर आता है नगर, नगरवाद और नगरीकरण क्या है। तो इन तीनों जो टॉपिक है ना अलग अलग, नगर, नगरवाद, नगरीकरण, इसको आपको पढ़ के चलना है। कई बार ये क्वेश्चन टिप्पणी बेस वाले क्वेश्चन में भी आता है दस नंबर वाले में, तो इसको भी यहाँ पे आपको स्टडी करके चलना है। चैप्टर नंबर सिक्स सिक्स अवॉइड कर सकते हो, हड़प्पा बस्तियों का विस्तार किस प्रकार से हुआ, जो चैप्टर नंबर सेकंड था ना, अगर वहीं पर अगर आप विस्तार के बारे में पढ़ लेते हो तो यहाँ पे पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगा। हड़प्पा की अर्थव्यवस्था और व्यवसाय के बारे में अगर आप वो चैप्टर नंबर सेकंड में पढ़ते हो कि किस तरह से सामाजिक विभेद था, किस तरह से जो विनिमय नेटवर्क थे, विनिमय किस तरह से करते थे, एक दूसरे से लेन देन किस तरह से करते थे, शिल्प उत्पादन केंद्रों का वो स्टार्टिंग किस प्रकार से हुआ, कौन कौन से शिल्प उत्पादन केंद्र थे हड़प्पा सभ्यता के अंदर में, तो थोड़ा सा रफली अगर पढ़ के चलोगे तो इनफ रहेगा, क्योंकि कई बार शिल्प उत्पादन से क्वेश्चन बन जाते हैं। चैप्टर नंबर एट की बात करें तो हड़प्पा के नगरीय समाज के बारे में बात किया जाता है कि सामाजिक विभेद किस प्रकार का था। सामाजिक विभेद का अर्थ ये हुआ कि समाज के अंदर में किस तरह से बटे हुए थे लोग, ठीक है। तो आप देखोगे हड़प्पा के अंदर में दुर्ग और निचला शहर था, जो एक सिंबल बनता है कि सामाजिक विभेद हड़प्पा सभ्यता के अंदर में भी पाया जाता था, ठीक है। आज के समय में हम जाति आधार पर, रंग भेद आधार पर, गरीब अमीर के आधार पर बढ़ते हैं, तो उस टाइम पे ऐसा नहीं था कि उस टाइम पे नहीं था, उस टाइम पे भी था, ठीक है। तो वही आपको यहाँ पे बताना है तो हड़प्पा के नगरीय समाज के बारे में। चैप्टर नंबर नाइन के बारे में बात करें तो ये चैप्टर इंपॉर्टेंट रहेगा यहाँ पर आपका। चैप्टर नंबर नाइन के अंदर में मोहनजोदड़ो का शिल्प कार्य किस प्रकार के थे, ठीक है, मोहनजोदड़ो की मुख्य विशेषता किस प्रकार की थी, नगरों की मुख्य विशेषता किस प्रकार की थी और नगरों की संरचना किस प्रकार से की गई थी। क्योंकि देखो हड़प्पा को जब आप स्टडी करते हो ना तो हड़प्पा के अंदर में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट के तौर पर हम मोहनजोदड़ो को देखते हैं। तो यहाँ पे आपको मोहनजोदड़ो को बताना है कि मोहनजोदड़ो का जो नगरीय संरचना था उसकी विशेषता क्या है, किस प्रकार से बना था, ये आपको बताने के लिए आ जाएगा। तो इस ब्लॉक के अंदर में आप देखोगे तो चैप्टर नंबर जो फाइव था आपका, और वो इंपॉर्टेंट है जिसके अंदर में नगर, नगरवाद और नगरीकरण के क्वेश्चन बनकर आते हैं।
और चैप्टर नंबर जो आपका नाइन है वो इंपॉर्टेंट है, जिसके अंदर में आपका मोहनजोदड़ो से रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है। चलिए अगले ब्लॉक की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं। अगला ब्लॉक, ब्लॉक नंबर थर्ड, जहां पे हम बात करते हैं प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों के बारे में। स्टार्टिंग के जो ऐतिहासिक नगर थे वो किस प्रकार के थे। अगर प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों की बात करें तो यहाँ पे लेसन नंबर टेन से लेकर लेसन नंबर फोर्टीन तक के चैप्टर आ जाते हैं इसके अंदर में, ठीक है। टोटल इस बुक के अंदर में चालीस चैप्टर है। जब मैंने स्टार्टिंग में देखा ना चालीस चैप्टर, तो ये थोड़ा डिफिकल्ट था। और देखो एक चीज़ और मैं थोड़ा सा ना वीडियो को आगे बढ़ाते हुए बोलूँ आपको, तो MHI-10 ईजी बुक है, बट डिपेंड ये करता है कि आप कितना टाइम दे रहे हो उसके ऊपर में, ठीक है। और सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट बुक भी यही है। डिफिकल्ट ये अगर आप टाइम नहीं दोगे तो समझ में नहीं आएगा, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन है ना इसके अंदर में सारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सिमिलर हैं, आपको पता नहीं चलेगा किस क्वेश्चन में क्या आंसर लिखना है। इसका एक प्लस पॉइंट भी है कि अगर आप टाइम देते हो तो इजीली आप उसको कॉन्सेप्ट को समझ जाओगे, तो सभी क्वेश्चन के आंसर लिख पाओगे। अगर टाइम नहीं दे रहे हो तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होगा। और इस बुक का सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि इस बुक के अंदर में सबसे बड़ा टाइम जोन है, ठीक है, मतलब एक लंबे ड्यूरेशन की बुक है, बहुत लेंथी बुक है, ठीक है। तो उसके लिए थोड़ा सा आपको ना दिमाग लगाकर थोड़ा सा टाइम दे के पेशेंस के साथ में स्टडी करने की जरूरत है, जिसके बाद आप अच्छे नंबर ला सकते हो। और ऑलरेडी The E Nub के ऊपर में बहुत सारी videos MA History MHI-010 की डली हुई हैं, क्वेश्चन ऊपर सॉल्व करवाया हुआ है, उनको स्टडी करें, उनको देखें, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है, ठीक है। उससे अच्छे नंबर ऑलरेडी आपके बन जाएंगे, बट ये वीडियो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। छब्बीस है, सत्ताईस, अट्ठाईस, दो दिन का आपके पास टाइम है, आराम से उसको कर सकते हो और अच्छे नंबर बन जाएंगे। चलिए अगले बढ़ते आगे बढ़ते हैं। प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों की जब हम बात करते हैं तो लेसन नंबर टेन से फोर्टीन तक का इसमें चैप्टर आ जाता है। लेसन नंबर टेन की हम बात करें तो लेसन नंबर टेन के अंदर में एक टॉपिक बनकर आता है जिसमें गंगा घाटी के प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरीय केंद्र किस प्रकार के थे, ये क्वेश्चन बन जाता है। अगर आप गंगा घाटी के प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों की बात करते हो या फिर प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरीय केंद्रों की विशेषता के बारे में क्वेश्चन यहाँ पे बनकर आता है। इस वाले जो चैप्टर नंबर टेन है, उत्तर भारत के प्रारंभिक ऐतिहासिक नगर, जैसे आप उत्तर भारत का क्षेत्र देखते हो जहाँ पे आपका हरियाणा, पंजाब, ठीक है, यूपी, मध्य प्रदेश, ये पूरा उत्तर भारत के अंदर में आ जाता है, जो हिंदी भाषी क्षेत्र के तौर पे आज के समय में जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ के जो नगरीय केंद्र थे किस प्रकार से बने, नगरीय विशेषता किस प्रकार की थी इनकी, ठीक है। तो यहाँ पे देखोगे ना, नगरों का आकार बड़ा था, ठीक है, बड़े आकार के नगर थे क्योंकि समतल भूमि थी, मैदानी इलाका था, तो बड़े आकार के नगर का निर्माण हुआ। बाहरी नगर का क्षेत्र, जो बाहरी क्षेत्रों का भी निर्माण किया गया, ठीक है, किलेबंदी की गई नगरों की। घरों का जो आकार होता था वो अलग अलग तरीके से अलग अलग घर बनाए गए और बड़ा प्रॉपर स्ट्रक्चर के हिसाब से बनाया गया। शिल्प कार्य का भी वहां पे स्थान दिया गया, शिल्प कार्य के लिए अलग से जगह दी गई, ठीक है। नगरों का फैलाव होता चला गया, ठीक है। साथ साथ में जो सार्वजनिक और धार्मिक भवनों का निर्माण किया गया, सार्वजनिक भवन बनाए गए, धार्मिक भवन बनाए गए, इनका निर्माण किया गया। तो इस तरीके से बटा हुआ था पूरा। तो किस तरीके से क्या चीजें हैं वो आप बताओगे तो इसके अंदर में क्वेश्चन यही बनकर आता है कि गंगा घाटी के प्रारंभिक जो ऐतिहासिक नगरीय केंद्र थे वो बताइए, या फिर आपका डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि ऐतिहासिक नगरीय केंद्रों की विशेषता बताइए। जो ऐतिहासिक नगरीय केंद्र हैं उनकी क्या विशेषता है वो आपको बतानी होती है, ठीक है, समझ में आता है। ये वाला आपका टॉपिक इंपॉर्टेंट रहेगा, लेसन में से एक टॉपिक बनकर आता है कई बार। आपका जो अगला लेसन है ना, टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन आता है चैप्टर, चैप्टर नंबर 11 से। यहाँ पे डायरेक्ट पूछा जाता है तमिलकम में नगरीकरण का पैटर्न क्या है, विशेषता क्या है। तमिलकम के बारे में सुना होगा, तमिल क्षेत्र के बारे में। तो तमिल क्षेत्र के अंदर में जो तमिल प्रायद्वीपीय भारत वाला क्षेत्र है उसके अंदर में जो नगरीकरण का पैटर्न किस प्रकार का है, किस तरह से नगरीकरण होता है, ये आपको यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है, ठीक है। चैप्टर नंबर 12 की ओर बढ़ोगे तो नगरीय केंद्र और अन्य प्रकार के स्थान कुछ खास नहीं है, इसको अवॉइड कर सकते हो। चैप्टर नंबर 13 समकालीन ग्रंथों में नगर, किस प्रकार से जो समकालीन ग्रंथ है उसके अंदर में नगरों का क्या स्थान था ये पूछा जाता है, पर कुछ खास नहीं, चैप्टर अवॉइड कर सकते हो। चैप्टर नंबर 14 तक्षशिला घाटी के प्रारंभिक जो ऐतिहासिक नगर के पुरातात्विक परिप्रेक्ष्य था, ये ये भी कुछ खास नहीं है, यहाँ पे इसको अवॉइड कर सकते हो। यहाँ पे जो आप पढ़ के जाओगे चैप्टर नंबर 10 का एक टॉपिक रहता है वो पढ़ के जाओगे गंगा का, ठीक है, तो गंगा घाटी के प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरीय केंद्र के बारे में। और चैप्टर नंबर 11 के अंदर में तमिलकम जो नगरीय पैटर्न था नगरों का या फिर उसकी विशेषता थी वो पढ़कर जाओगे, ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगा। आगे बढ़ते हैं फोर्थ ब्लॉक की ओर। फोर्थ ब्लॉक की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे हम पढ़ेंगे मध्यकालीन भारत में नगरीकरण, नगरीकरण भाग एक के बारे में। तो यहाँ पे अगर हम देखें फोर्थ ब्लॉक के अंदर में ये पार्ट वन और पार्ट टू के अंदर में बटा हुआ है। टोटल यहाँ पे दो लेसन आते हैं, लेसन नंबर 15 और 16। लेसन नंबर जो 15 है जहाँ पे हम बात करते हैं उत्तर गुप्तकालीन में नगर के नगरीकरण का पुरातात्विक साक्ष्यों के बारे में। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन बनकर ये भी आता है ना कि उत्तर गुप्तकालीन नगरीकरण की क्या विशेषता है। जो उत्तर गुप्त काल का जो पूरा टाइम था, गुप्त काल का जो पूरा टाइम पीरियड रहा, उसके अंदर में नगरों का विस्तार किस प्रकार से हुआ, उन नगरों की विशेषता किस प्रकार की थी। तो एक क्वेश्चन यहाँ पे बनकर आता है लेसन नंबर 15 के अंदर में, इसको आप पढ़कर चल सकते हो। लेसन नंबर 16 की अगर मैं बात करूं तो लेसन नंबर 16 के अंदर में एक क्वेश्चन बनकर आता है कि जो पुरालेख ग्रंथों के अंदर में किस प्रकार से मंदिरों का जिक्र है, मंदिर नगरों का जिक्र किस प्रकार से है, ठीक है, ये पूछा जाता है। मंदिर और नगरीकरण के बारे में बताइए, मंदिर मंदिर नगरीकरण क्या है, ठीक है। आप देखोगे ना मंदिर का निर्माण हुआ, जैसे आज के करंट एग्जाम्पल लेके चलूँ मैं तो राम मंदिर बनाया जा रहा है, ठीक है, 22 जनवरी को उद्घाटन होगा, जय श्री राम आप सभी स्टूडेंट्स को। तो राम मंदिर बन रहा है, तो उसके साथ साथ में मैंने कल ही ट्विटर पे देखा कि बहुत सारे परियोजनाएं, अलग अलग योजना जो थी गवर्नमेंट की, वो एक साथ लॉन्च की जा रही है, जिससे राम मंदिर का ना पूरा जो आसपास का जो क्षेत्र है वो विकसित हो सके। आप इस तरह से कल्पना करो ना, जिस व्यक्ति का भी आसपास में घर मकान जमीन होगा ना, उसकी कीमत एकदम आसमान में होगी। जो कभी कोई पूछता, कुत्ता भी नहीं पूछता था ना उस जमीन को, उसको बड़े बड़े ना होटल और बड़े बड़े लोग आके खरीद रहे होंगे। जिस व्यक्ति का थोड़ा बड़ा मकान है ना, थोड़ा अच्छे से बना रखा है, अच्छे से कर रखा है, 4-10 रूम अगर ऊपर में खोल मतलब बना देता है, तो होटल इंडस्ट्रीज का ना बाहर हो जाएगी। जैसे हम कटरा जाते हैं वैष्णो देवी, माता वैष्णो देवी के लिए, तो वहाँ पे कोई ऐसा थोड़ा है कि अलग से एकदम डेडिकेटेड होटल बनाए गए हैं, और नॉर्मल घर वर बना रखे हैं उसको होटल के तौर पे तब्दील कर दिया कि दस रूम बने हुए चलो होटल में कर दिया। सेम इस तरीके से यहाँ पे भी हो सकता है, कितने तेजी से फैलेगा, कितनी तेजी से विकास होगा, सोचने वाली बात ही रहेगी। ठीक है, तो लोगों के लिए किस तरह से ना मंदिर एक नगरीकरण का विस्तार बना, नगरीकरण मंदिर के कारण से वहाँ का आसपास का क्षेत्र नगरीकरण के तौर पर विकसित होगा। तो ये चीज, तो यहाँ पे क्वेश्चन यही बनकर आता है कि मंदिर और नगरीकरण के बारे में बताइए। ठीक है, तो ये वाला ब्लॉक यहाँ पे आप कर सकते हो। ब्लॉक नंबर आगे बढ़ते हैं, ब्लॉक नंबर फोर का ही आपका जो पार्ट टू आता है भारत में नगरीकरण के बारे में, इसको अगर हम देखें इस पार्ट टू के अंदर में यहाँ पे टोटल लेसन नंबर सेवनटीन से लेसन नंबर ट्वेंटी वन तक के लेसन आ जाते हैं। तो ये वाला आपका जो यूनिट है ना, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर में लेसन नंबर सेवनटीन जहाँ पे हम बात करते हैं सल्तनत और इसके नगर के बारे में, सल्तनत काल के बारे में। तो सल्तनत काल के अंदर में शहरों का उत्थान किस प्रकार से हुआ, उदय किस प्रकार से हुआ, ये क्वेश्चन बनकर आता है। दिल्ली सल्तनत के अधीन नगरीकरण की प्रक्रिया किस प्रकार की थी, जब दिल्ली सल्तनत सल्तनत बादशाहों के अधीन थी, दिल्ली जो सल्तनत बादशाहों के अधीन थी, तो उस समय नगरीकरण की प्रक्रिया किस प्रकार से चल रही थी, तो ये क्वेश्चन बनकर आता है चैप्टर नंबर सेवनटीन में। चैप्टर नंबर एटीन की ओर बढ़ोगे तो नगरीय क्षेत्र जो है आपका क्षेत्रीय नगर के बारे में, तो यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है कि चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दियों के अंदर में जो राजधानी नगर थे उनका विकास किस प्रकार से हुआ, दिल्ली सल्तनत का पतन किस प्रकार से हुआ। ठीक है, तो जैसे दिल्ली सल्तनत का पतन हुआ, जो चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के अंदर में दिल्ली सल्तनत अपने पतन की ओर बढ़ रही थी, तो जैसे ही पतन हुआ दिल्ली सल्तनत का, तो अलग अलग ना राजधानियों का उदय देखा जाने लगा, जैसे बंगाल का, दक्खन का, बहमनी का, मालवा का, गुजरात का, जौनपुर का, विजयनगर का। तो ये अलग अलग ना क्षेत्रीय नगरों का उदय हुआ। तो किस प्रकार से क्षेत्रीय नगरों का उदय हुआ, क्षेत्रीय नगरों का उदय होने का सबसे बड़ा रीजन क्या था, दिल्ली का पतन। जैसे ही दिल्ली सल्तनत का पतन हुआ उसके बाद क्षेत्रीय नगरों का उदय हुआ। तो पूरा स्वरूप किस प्रकार का था, दिल्ली पतन की पूछा जाता है कई बार, या फिर कई बार पूछा जाता है कि चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के अंदर में जो क्षेत्रीय नगर थे या राजधानी थे उनका उदय किस प्रकार से हुआ, तो ये आपको बताना होता है। ठीक है, चैप्टर नंबर नाइनटीन जहां पे हम बात करते हैं प्रायद्वीपीय भारत में मंदिर नगर के बारे में। चैप्टर नंबर अगर नाइनटीन देखोगे तो यहाँ पे मंदिर नगरों की विशेषता किस प्रकार से है, ये क्वेश्चन बनकर आता है जो अभी मैंने ऊपर भी बताया था। चैप्टर नंबर नाइनटीन के अंदर में नग, मंदिर नगरों की विशेषता, जो मंदिर के आसपास के नगर थे, क्षेत्र थे, उनकी विशेषता किस प्रकार से होती थी। प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में मंदिर नगरों का अभ्युदय किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से उदय देखा जाता है, और सबसे ज्यादा जो मंदिर का निर्माण किया गया किसी वंश के द्वारा, किसी राजा के द्वारा, तो दक्षिण भारत के अंदर में चोल, चेल, पांड्यन इन सब के द्वारा ही करवाया गया। तो वहां से रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आ जाता है कि किस प्रकार से जो तमिल क्षेत्र थे वहां पे भारत में मंदिर नगरों का उदय हुआ तमिल क्षेत्रों के, प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में किस प्रकार से मंदिर नगरों का उदय हुआ, ये क्वेश्चन बनकर आ जाता है। तो चैप्टर नंबर नाइनटीन भी आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। चैप्टर नंबर ट्वेंटी जहां पे हम बात करते हैं दक्षिण भारत में आयाम गौरवशाली विजयनगर के बारे में। अगर विजयनगर का कोई क्वेश्चन दिख रहा हो ना तो उसको जरूर पढ़ो, सामंतवाद से रिलेटेड कोई क्वेश्चन दिख रहा हो तो उसको जरूर पढ़ो, क्योंकि इंपॉर्टेंट रहते हैं।
विजयनगर काल के दौरान में नगरीकरण प्रक्रिया किस प्रकार की थी? देखो, सबसे ज़्यादा समृद्ध जो नगर के तौर पे जाना जाता है ना, सबसे ज़्यादा पढ़ा जाता है विजयनगर को ही पढ़ा जाता है, ठीक है। जो कृष्णदेव राय, आपने तो सीरियल भी देखा होगा जो तेनाली रामा करके आता है, तो विजयनगर के ऊपर में ही है। तो प्रॉपर किस तरह से विजयनगर का विस्तार हुआ, नगरीकरण किस प्रकार से किया गया, किस तरह से नगरों को निर्माण किया गया, नगर निर्माण करते समय किन बातों का ध्यान रखा गया, प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार से नगर के ऊपर में चलाया जाता था, तो इस तरह से जो छोटे छोटे क्वेश्चन है ना, वो सारा कुछ यहाँ पे कवर हो जाता है। तो यहाँ पे विजयनगर से रिलेटेड भी क्वेश्चन बनकर आता है गौरवशाली विजयनगर के बारे में। चैप्टर नंबर 21, दिल्ली के नदी तटीय मैदान में स्थित सल्तनत की राजधानी नगर के बारे में, ठीक है। जैसे आप देखोगे दिल्ली के अंदर में मैं भी रहता हूँ, आप भी रहते हो, तो दिल्ली का जो आसपास का क्षेत्र था, दिल्ली सल्तनत नदी तटीय जो यमुना नदी के किनारे का क्षेत्र, वो किस प्रकार से विकसित हुआ, किस प्रकार से जो तटीय क्षेत्र के अंदर में राजधानी नगरों को स्थापना किया गया, ठीक है। गंगा यमुना नदी के किनारे बसा हुआ दिल्ली क्षेत्र, तो उसको किस तरह से विकसित किया जाए, किस तरह से क्या चीज़ें हो सकती हैं, किस तरह से वो बना, पूरा नगरों का विस्तार किस प्रकार से किया गया, पानी की जो कमी थी उसको कैसे पूरा किया गया, लोगों का विस्थापित कैसे किया गया, तो सारा कुछ यहाँ पे आ जाता है। तो चैप्टर नंबर 21 भी आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। इस वाले ब्लॉक के अंदर में जितने भी चैप्टर है ना, सभी चैप्टर इंपॉर्टेंट है, सभी चैप्टर को आपको पढ़कर चलना है, क्योंकि इसमें से एक ना एक क्वेश्चन तो बनकर आना तय है और सारे चैप्टर ही अच्छे हैं, ऐसे नहीं कि कोई खराब क्वेश्चन बनकर आ रहा हो, तो अच्छे को चैप्टर है, इसको पढ़ के चलना है। बहुत सारे स्टूडेंट जो है ना हमसे कंप्लेन कर रहे थे कि सर आप वीडियो लेके नहीं आ रहे, क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है। तो मैं आपसे कुछ बातें शेयर करना चाहूँगा। हम कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं बहुत टाइम से, ठीक है। लास्ट मैंने जब आपको लाइव आया था तो मैंने आपको बताया भी था कि हमारा जो लैपटॉप है वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। और भी कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स हैं जो हम फेस कर रहे हैं, जिसके कारण हम वीडियोस नहीं बना पा रहे हैं। ये अभी हम किसी और के हेल्प से वीडियो बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। और वीडियोस के टॉपिक बहुत सारे रेडी हैं कि मैं आपके लिए डाल सकूँ। MHI-10 का Exam है, बाकी जो भी Exam हुए जिनकी वीडियोस हम डाल नहीं पाए, तो मेन रीज़न ये है कि हम कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। और अगर आप चाहें तो हमें हेल्प कर सकते हैं, ठीक है, हमें हेल्प कर सकते हैं। मैं मतलब जो हमारा थैंक्स पे का ऑप्शन आता है वीडियो के नीचे में, तो वहाँ से आप हमें थैंक्स पे भी कर सकते हैं, जिससे हम अपने आप को इम्प्रूव कर सकें टेक्निकली तौर पे, तकनीकी तक, तकनीकी तौर पे, जिससे कभी भी इस तरह से इन फ्यूचर कभी प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। और चाहो तो मैं मतलब आगे कुछ पोस्ट भी डालने वाला हूँ इसके रिगार्डिंग में, ठीक है। तो आप कुछ आगे करेंगे उसके बारे में डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो अभी स्टार्ट करते हैं और अभी डिटेल में इसको कवर करते हैं। ब्लॉक नंबर फाइव जहाँ पे हम बात करते हैं मध्यकालीन भारत में नगरीकरण के बारे में, ठीक है। मध्यकालीन भारत के अंदर में अगर हम नगरीकरण को देखें कि किस प्रकार से मध्यकालीन भारत में नगरीकरण हुआ, तो यहाँ पे चैप्टर नंबर 22 से लेकर 27 तक के आते हैं। अब यहाँ पे चैप्टर नंबर 22 की बात करें तो इंपॉर्टेंट चैप्टर है, मुगल कालीन नगरों की स्थानिक विशेषताओं के बारे में पूछा जाता है। जो मुगल काल के नगर थे उनकी स्थानिक विशेषता किस प्रकार की थी, ठीक है, ये क्वेश्चन बनकर आ जाता है। चैप्टर नंबर 23 दक्कन के नगरों का स्वरूप किस प्रकार का था, तो इसके अंदर में जो क्वेश्चन बनकर आता है ना, बीजापुर गोलकुंडा के किले के बारे में आता है कि किस प्रकार का था, दक्कन के जो औद्योगिक क्षेत्र थे वो किस प्रकार का था।
ये नाम वाले जितने भी चैप्टर दिखेंगे ना, जैसे दक्कन के अंदर में बीजापुर गोलकुंडा हो गया, ठीक है, यहाँ पे आगरा फतेहपुर सीकरी शाहजहानाबाद हो गया, अजमेर बनारस पंढरपुर हो गया, तो इन सबको जरूर पढ़ के जाना है। इन सब के अंदर में ना एक ना केस स्टडी के तौर पे कि किस तरह से इनका विकास हुआ, किस प्रकार से इनके नगरीकरण का विकास हुआ। शाहजहानाबाद दिल्ली के बारे में बात करते हैं, फतेहपुर सीकरी आगरा, ठीक है, तो किस तरह से ना एक केस स्टडी के तौर पे आ जाता है कि इनका विकास स्पेशली किस तरह से हुआ, ये क्वेश्चन बनकर रहता है, तो आपको जरूर पढ़कर जाना है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें नगरी चैप्टर नंबर 24 के बारे में, तो यहाँ पे नगरीय संस्कृति और समाज के बारे में आता है, इसको छोड़ दीजिए। चैप्टर नंबर 25 राजधानी नगर के बारे में, आगरा, फतेहपुर सीकरी और शाहजहानाबाद, ठीक है। तो फतेहपुर सीकरी तो आपको पता है, आगरा पता है, और शाहजहानाबाद दिल्ली को कहा जाता है। तो इंपॉर्टेंट है भैया, इसमें ना केस स्टडी के तौर पे आता है कि फतेहपुर सीकरी का किस तरह से विस्तार हुआ, नगरीय विस्तार किस प्रकार से हुआ, आगरा का किस प्रकार से हुआ, ठीक है, शाहजहानाबाद का किस प्रकार से हुआ, राजधानी नगरों के रूप में किस प्रकार से इनका उदय हुआ, ये तीनों के बारे में पूछा जाता है। तो केस स्टडी के तौर पर आपको इसको स्टडी करके चलना है। चैप्टर नंबर ट्वेंटी सिक्स जहाँ पे आता है धार्मिक स्थल के अंदर में अजमेर, बनारस, पंढरपुर। अब देखो धार्मिक नगर के तौर पे बनारस को जानते हैं, आज के समय में काशी विश्वनाथ बनारस मोदी जी का अपना वो है क्षेत्र है। तो ये चीज़ें देखा जाता है कि मतलब राजनीतिक क्षेत्र के तौर पे उसको छोड़ दिया जाए तो बनारस का जो महत्व है वो धार्मिक क्षेत्र के धार्मिक दृष्टि से ज़्यादा बड़ा है, ठीक है। बनारस का जो महत्व है धार्मिक दृष्टि से ज़्यादा बड़ा है और उसके कारण से उसका आसपास का जो क्षेत्र वो ज़्यादा विकसित हुआ। आज के समय में अयोध्या का धार्मिक दृष्टि से बहुत बड़ा महत्व है, इवन स्टार्टिंग से ही रहा है, बट अभी देखा जाए राम मंदिर के बनने के बाद उसका इंपॉर्टेंस और ज़्यादा बढ़ जाएगा, उसकी जो आसपास का जो क्षेत्र है वो और ज़्यादा विकसित होगा। तो ये चीज़ें किस प्रकार से हुआ इसके बारे में पूछा जाता है। मसूलीपट्टनम के बारे में आ जाता है, मसूलीपट्टनम क्या है, किस प्रकार से इसका एक अध्ययन हुआ, केस स्टडी के तौर पे इसको भी लेके चलोगे चैप्टर नंबर ट्वेंटी सेवन के अंदर में, ठीक है। किस प्रकार से बंदरगाह था पुर्तगाली शहर का, किस तरह से इसका प्रभुत्व प्रभुत्व हुआ, जो पुर्तगाली लोग थे ना मसूलीपट्टनम में आए थे उनका किस तरह से आधिपत्य यहाँ पे रहा, तो ये सारा कुछ इस वाले चैप्टर के अंदर में आता है। एक केस स्टडी के तौर पे इसको हम पढ़ते हैं, ठीक है, तो इसको भी पढ़कर चलना है। आगे बढ़ते हैं ब्लॉक नंबर सिक्स के अंदर में प्रारंभिक आधुनिक नगरों के बारे में हम बात करेंगे। तो प्रारंभिक आधुनिक नगरों की अगर हम बात करें तो यहाँ पे चैप्टर नंबर 28 से 32 तक का चैप्टर आ जाता है, जिसके अंदर में अगर 28 को देखा जाए तो कुछ खास चैप्टर नहीं रहता, पूंजीवाद, उपनिवेशवाद और आरंभिक आधुनिक नगरों के बारे में पूछा जाता है, ठीक है, जिसको हम अवॉइड कर सकते हैं। चैप्टर नंबर 29 पतन नगर, ठीक है, सोलहवीं से अठारहवीं शताब्दी के बारे में आ जाता है। तो सोलहवीं से अठारहवीं शताब्दी के अंदर में कुछ नगर थे जिनका पतन होना शुरू हो चुका था या फिर एक नए रूप में उदय हुआ, जिसमें सूरत, कोची, गोवा और हुगली के नाम आते हैं, ठीक है। इनकी सामाजिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, नगरीय व्यवस्था किस प्रकार की थी, ये पूछे जाते हैं। तो ये आप इसको डिफाइन कर सकते हो कि वहाँ की सामाजिक व्यवस्था किस प्रकार की रही और ठीक है, नगरीकरण की व्यवस्था किस प्रकार की रही, ये सारे कुछ यहाँ पे आप बता सकते हो। चैप्टर नंबर थर्टी जहाँ पे हम बात करते हैं अठारहवीं सदी में नगर के बारे में, तो यहाँ पे मुर्शिदाबाद, हैदराबाद, पूना, लाहौर और जो आपका श्रीपट्टनम है जो, ठीक है, श्री श्रीरंगपट्टनम, उसके बारे में क्वेश्चन बनकर आते हैं। तो एक केस स्टडी के तौर पे यहाँ पे भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसको आप यहाँ पे लेके चलोगे। पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है डिटेल में, बट यहाँ पे केस स्टडी के तौर पे चलोगे। चैप्टर नंबर थर्टीन जो है ना, ये दो पार्ट में बटा हुआ है, चैप्टर नंबर थर्टीन वन और चैप्टर नंबर थर्टीन टू, ठीक है। तो ये दो पार्ट में बटा हुआ है, थर्टी चैप्टर नंबर तीस और इकतीस दो पार्ट में बटे हुए हैं। तो एक पार्ट में ना ढाका, पटना, अहमदाबाद और बेंगलोर के बारे में पूछा जाता है। दूसरे पार्ट में मुर्शिदाबाद, हैदराबाद, पूना, लाहौर और श्रीरंगपट्टनम के बारे में पूछा जाता है। तो किस तरीके से इनका ना नगरों का विस्तार हुआ, नगर बने कैसे ये, ठीक है, नगर का विस्तार किस प्रकार से हो रहा था, इससे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे, तो इसको पढ़ना है। Chapter number thirty two important chapter भैया, लखनऊ के राजनीतिक और सांस्कृतिक योगदान क्या है, लखनऊ एक अध्ययन, किस प्रकार से हम लखनऊ को स्टडी करते हैं, किस प्रकार से उसको सांस्कृतिक, राजनीतिक और योगदान है उसके बारे में पढ़ने के लिए आ जाता है। नवाबों का शहर है भैया, तो इसको आपको पढ़ना है, ठीक है। तो इजी चैप्टर है और डिटेल में समझ सकते हो। और जितने भी ना शहर वाले नाम वाले आ रहे हैं ना कि इस शहर को बताइए, इस शहर को के बारे में बताइए, तो वो सारे इंपॉर्टेंट है। इसका रीज़न ये है कि इनके बेसिस पे ना पूरा केस स्टडी किया जाता है कि किस तरह से किसका विकास हुआ, ठीक है। ब्लॉक नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं। ब्लॉक नंबर सेवन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देखोगे चैप्टर नंबर थर्टी थ्री से थर्टी सिक्स तक के चैप्टर आ जाते हैं। तो ब्लॉक नंबर सेवन के अंदर में हम देखें तो थर्टी थ्री एक टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन बनकर आता है। इसके अंदर में रेलवे और रेलवे नगर किस प्रकार से है, रेलवे कॉलोनियों का निर्माण हुआ अंग्रेजों के टाइम पे, ठीक है, किस प्रकार से किया गया, क्या इंपॉर्टेंस था, रेलवे नगरों का क्या इंपॉर्टेंस होता था, आसपास के क्षेत्रों में रेलवे के कारण से क्या विस्तार हुआ, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे क्वेश्चन में बनकर आता है। हिल स्टेशन क्या होता है, तो ये टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के लिए इसका यूज किया जाता है। एक क्वेश्चन इसके अंदर में देखा जाता है कि अंग्रेजों द्वारा नगरों का विभाजन, जो ब्रिटिश सरकार थी, औपनिवेशिक सरकार थी, उसने क्या किया, नगरों का विभाजन किया। नगरों का विभाजन किस प्रकार से, तो उन्होंने ना श्वेत और अश्वेत नाम के नगरों का निर्माण किया, ठीक है, व्हाइट और ब्लैक, श्वेत और अश्वेत। श्वेत और अश्वेत होते क्या थे, तो जो उन्होंने अपने लिए बनाया तो उसको श्वेत नगर के तौर पे देखा, जो इंडियंस लोग रहते तो उनको अश्वेत के तौर पे देखा गया, उसको लिए डिवाइड किया गया, बीच में दीवार खड़ा किया गया, ठीक है। तो ये श्वेत और अश्वेत नगर किस प्रकार से होते थे, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चैप्टर नंबर थर्टी के अंदर में रहता है। चैप्टर नंबर थर्टी फोर की ओर अगर जाओगे तो औपनिवेशिक नगर में नस्ल, वर्ग और जातीयता के बारे में पूछा जाता है, बट कुछ खास नहीं, इसको छोड़ सकते हो। चैप्टर नंबर थर्टी फाइव नगर एक भव्य प्रदर्शन स्थल के रूप में, इसको भी छोड़ सकते हो। चैप्टर नंबर थर्टी सिक्स नगर एक आंदोलन स्थल के रूप में, इसको भी छोड़ सकते हो, यहाँ पे हमें जरूरत नहीं रहेगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट ब्लॉक की ओर। ब्लॉक नंबर एट और एंड ब्लॉक रहेगा आपका। हम बात करेंगे यहाँ पे औपनिवेशिक नगर के बारे में, ठीक है, पार्ट टू का आ जाता है यहाँ पे ब्लॉक नंबर एट के अंदर में। तो यहाँ पे चैप्टर नंबर थर्टी सेवन से फोर्टी तक के चैप्टर्स आते हैं। इसमें अगर देखें तो चैप्टर नंबर थर्टी नाइन जो है आपका वो इंपॉर्टेंट रहेगा उत्तर औपनिवेशिक नगरों की दशा को लेकर, कि जो उपनिवेशिक जो भारत था, जो मतलब अंग्रेजी सरकार थी, जैसे जैसे औपनिवेशिक काल खत्म हो रहा था तो खत्म होने के बाद में नगरों की दशा किस प्रकार की थी, तो खत्म कब हुआ, उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमारा देश आज़ाद हुआ, तो उस टाइम पे ना एक तरह से होड़ लग गई कि भैया किसको क्या इंपॉर्टेंस दी जाए, किस तरह से किसका विस्तार किया जाए, मुंबई को विस्तार करे, चेन्नई का विस्तार करे, दिल्ली का विस्तार करे, बेंगलोर का विस्तार करे, तो एक होड़ जैसी लग गई, ठीक है। उस समय मतलब नया नया दशा था नगरों का ना, मतलब औपनिवेशिक दौर का टाइम था, ठीक है। हम धीरे धीरे स्वतंत्र हो रहे थे, अधिकार मिल रहा था, तो नगरों का किस तरह से विस्तार किया जाए, उस समय नगरों की दशा किस प्रकार की थी, ये क्वेश्चन बनकर आता है, ठीक है। और अपने आप को ना स्वतंत्रता प्राप्त मतलब प्राप्ति के बाद में आरंभिक दशकों के अंदर में उभरे दबाव, जो नगरीय दबाव थे ना, किस तरह से लोग दिल्ली की ओर मूव कर रहे थे, भैया वहाँ पे ज़्यादा राइट्स हैं, वहाँ पे ज़्यादा सुविधाएं, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आ जाती है, तो इसको भी बताना होता है। चैप्टर लास्ट है आपका चैप्टर नंबर फोर्टी, जिसके अंदर में हम बात करते हैं बम्बई एक अध्ययन के बारे में। भैया मुंबई बम्बई सब जानते हैं, बहुत अच्छी सिटी है, उसका उदय किस प्रकार से हुआ, कैसे कैसे छोटे छोटे द्वीपों को मिलाकर एक बम्बई बनाया गया, किस प्रकार से पूरा लेन देन हुआ, ठीक है। तो वो यहाँ पे आपका क्वेश्चन बनकर आता है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, तो इसको पढ़कर चलोगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पूरा जो आपका M A history M H I zero ten की बुक है उसको मैंने एनालाइज करवाया है आपको, ठीक है, जिससे आपका जो पूरा बुक है ना आपको समझने में आसानी हो कि क्या चीज़ें कैसे हैं। टोटल इस बुक के अंदर में फोर्टी लेसन आते हैं। अगर आप एक एक लेसन को बैठकर पढ़ने के लिए जा रहे हो ना कि भैया मैं पढ़कर एकदम ना नंबर अच्छे लेकर आऊँगा, तो बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, बहुत मेहनत की बात है और लास्ट टाइम पे दो दिन के अंदर में इम्पॉसिबल है। तो मैं सजेस्ट ये करूँगा आप सभी स्टूडेंट्स को कि जो मैंने अभी ये वीडियो डाला इसको देखें डिटेल में, इसको समझने की कोशिश करें। अगर आप इसको समझते थोड़ा सा टाइम देते हो तो गिने चुने मैंने आठ से दस लेसन ही बताए हैं। आठ से दस लेसन को अगर आप थोड़ा सा पढ़ते हो टाइम देकर ना, तो अच्छे से आप इसको कवर कर सकते हो, ठीक है। रिपीट कर करके पढ़ें, समझें, और ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस डली हुई हैं, ठीक है, आप उनको जाकर देखें जिससे आपका सिलेबस कवर हो जाए। और लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस ऑलरेडी डाल रखी हैं, उनको जरूर देखें, ठीक है। एक एक पार्ट्स में बटा हुआ है तो उसको जरूर देखें जिससे आपको समझ में आएगा, ठीक है। And end of the video यही मैं रिक्वेस्ट करूँगा आप सभी व्यूअर्स से कि हमें सपोर्ट करें। थोड़ा सा हम तकनीकी प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं अभी, जिससे हम वीडियोज़ नहीं डाल पा रहे हैं, ठीक है। इन फ्यूचर कब तक डाल पाएंगे, कब तक नहीं डाल पाएंगे, इसका हमें पता नहीं है। तो अगर आपका थोड़ा सा हेल्प मिलता है ना तो वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा बड़ा रहेगा, हेल्पफुल के तौर पे देखा जाएगा, ठीक है। आप अभी चाहें तो थैंक्स पे कर सकते हैं, वीडियो के नीचे में ऑप्शन मिल जाता है, वहाँ से पे कर सकते हैं। अदरवाइज़ हम कुछ नया करेंगे जिससे क्यू आर कोड या फिर कोई यू पी आई नंबर देंगे आपको, जिससे आप अगर चाहें जो भी आपका हेल्प बन सकता है, ठीक है। कोई अमाउंट नहीं है कि यही करना है, इतना ही अमाउंट देना है या ज़्यादा बड़ा अमाउंट देना है, ठीक है। आप कोई भी अमाउंट एक रुपये से लेकर दस रुपये तक का कोई भी अमाउंट आप हमें पे कर सकते हैं। यू पी आई नंबर हम कुछ टाइम में दे देंगे आपको, ठीक है, जिसके बाद हमें डायरेक्टली वो मिलेगा और हम उसके बाद अपने आप को थोड़ा सा इम्प्रूव कर पाएंगे। और उम्मीद करते हैं कि आप सभी स्टूडेंट, अगर आपको लगता है कि The e Nub का थोड़ा सा भी वैल्यूबल रोल है आपके Exam के अंदर में, आपको हेल्प करने के अंदर में, तो आप हमें ज़रूर मदद करेंगे। और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक भी हमारी वीडियो पहुंचाएं जिससे वो भी इस मैसेज को समझ सकें, ठीक है। और वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर में। Bye bye, take care, all the best.